नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल गोपाल स्टडी पॉइंट में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव का। दोस्तों इससे पहले फोर प्रैक्टिस set already upload हो चुके हैं और यदि आपने अभी तक उन प्रैक्टिस सेट को नहीं देखा है तो आप अपने राइट टॉप कॉर्नर पर जैसे स्क्रीन को टच करेंगे तो एक आई का बटन दिखाई देगा, वहाँ पर आप टच करके उन सभी प्रैक्टिस सेट को देख सकते हैं। और मेरे कंप्लीट child development pedagogy की वीडियो, मैथ्स वीडियो, हिंदी और साइंस एवं इन्वायरमेंटल स्टडी की वीडियो आप वहां पर देख सकते हैं। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव। और स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ के साथ एक घंटी का निशान आएगा उसको भी प्रेस कीजिए सो that आपको मेरे डेली वीडियो के अपडेट्स मिलते रहें बिना किसी सर्च के। दोस्तों मेरे चैनल से जुड़ना एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है और आप अपनी बेहतर तैयारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। जैसा कि क्वेश्चन नंबर वन दिया है, शिक्षार्थियों ने विषय क्षेत्र में जो ज्ञान प्राप्त किया है उसे अन्य विषय विषयों के विषय के क्षेत्रों के ज्ञान के साथ जोड़कर शिक्षक शिक्षार्थियों की सहायता करता है। इसे बढ़ावा देने में किसे सहायता मिलती है? तो जैसा कि इसमें चार ऑप्शन दिए हैं दोस्तों, मैं इसका राइट आंसर पढ़ देता हूं सो that video काफ़ी लंबा ना हो। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है ज्ञान के सहसंबंध और हस्तांतरण को। तो दोस्तों जैसा कि पढ़ाई जा रही नई अवधारणा में छात्रों के पूर्व अधिगम अनुभव को जोड़ने से शिक्षक को ज्ञान के सहसंबंध स्थापित करने और छात्रों के बीच ज्ञान का हस्तांतरण करने में सहायता मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि छात्र पाठ के दौरान बार-बार त्रुटियां करते हैं तो शिक्षक को क्या करना चाहिए, वो हमें बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, और ऑप्शन नंबर ए में दिया है अनुदेशन कार्य, समय सारणी या बैठने की व्यवस्था में परिवर्तन करने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छात्रों के बीच व्यक्तिगत भेद शामिल करने का आधार हो सकता है, क्या आधार हो सकता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है ए और बी ऑप्शन दोनों, यानी कि शिक्षण के कई तरीके हो सकते हैं और आकलन के भी कई तरीके हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा में वंचित शिक्षार्थियों के साथ व्यवहार करने में व्यवहार करने के संदर्भ में शिक्षकों को निम्नलिखित मूल्यों में से किसमें विश्वास व्यक्त करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, और ऑप्शन नंबर ए में दिया है छात्रों की सफलता के लिए व्यक्तिगत उत्तरदायित्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना में व्यापक शब्द किसको छोड़कर निम्नलिखित द्वारा समर्थित है। तो दोस्तों चार ऑप्शन दिए हैं, तो राइट आंसर है इसका फिफ्थ का ऑप्शन नंबर बी, और बी में दिया है सूचना परक्रमण का सिद्धांत। सूचना परक्रमण का सिद्धांत जो कि सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना में व्यापक शब्द को छोड़कर, व्यापक शब्द किसको छोड़कर निम्नलिखित द्वारा समर-, समर्थित है, तो वह, वह है शब्द सूचना परक्रमण का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षार्थियों का स्वनियमन संदर्भित करता है, किस चीज को संदर्भित करता है स्वयं स्वनियमन? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर ए, और ऑप्शन नंबर ए में दिया है स्व अनुशासन के माध्यम से अपने स्वयं के अधिगम की निगरानी करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, छात्र फैशन शो को देखकर मॉडलों का अनुकरण करने का प्रयास करते हैं, इस प्रकार के अनुकरण को कहा जा सकता है। तो किस प्रकार का अनुकरण कहा जा सकता है? तो सेवन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, और ऑप्शन नंबर सी में दिया है सामाजिक अधिगम। तो सामाजिक अधिगम में दोस्तों किस तरह से हम इसको व्यक्त कर सकते हैं? बंडूरा जी के सामाजिक अधिगम सिद्धांत के अनुसार अधिगम संज्ञानात्मक प्रक्रिया है जो अवलोकन द्वारा होता है। बंडूरा ने अपनी धारणा का समर्थन करने के लिए बोबोडोल शब्द का प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा कथन विकास के संबंध में सत्य है? इसकी प्रकृति गुणात्मक, मात्रात्मक या दोनों है या असीमित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है, और ऑप्शन नंबर सी में हमें दिया है यह प्रकृति में मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों हैं। तो विकास के संबंध में क्या बात सही है कि ये मात्रात्मक भी है और गुणात्मक भी है, दोनों है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस कथन को अधिगम की विशेषता नहीं माना जा सकता? तो नाइन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, और ऑप्शन नंबर सी में दिया है, सॉरी ऑप्शन नंबर सी में दिया है व्यवहार का अध्ययन अधिगम है। तो कौन सा अधिगम की विशेषता नहीं है? व्यवहार का अध्ययन अधिगम है, ये विशेषता नहीं है, क्योंकि व्यवहार का जो अध्ययन अधिगम की विशेषता नहीं है क्योंकि यह एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया होती है। तो दोस्तों जैसा कि बाकी जो दिए हैं ऑप्शन वे सभी करेक्ट है, ओनली दिस ऑप्शन जो कि तो ऑप्शन नंबर थर्ड है वो सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षक की निम्नलिखित में कौन सी विशेषता समावेशी शिक्षा में सबसे कम महत्वपूर्ण है? तो कौन सी ऐसी विशेषता है जो समावेशी शिक्षा में सबसे कम महत्वपूर्ण है? तो टेंथ का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर डी, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है शिक्षक की सामाजिक आर्थिक स्थिति।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बाह्य अभिप्रेरणा में शामिल है। क्या क्या चीज़ बाह्य अभिप्रेरणा में शामिल होती है? तो 11 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है ये सभी, जिसमें प्रशंसा और दोषारोपण, प्रतिस्पर्धा, पुरस्कार और दंड, परिणामों का ज्ञान, ये सभी बाह्य अभिप्रेरणा में शामिल होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भोजन प्राप्त करने के लिए अपना बच्चा बेचने वाली स्त्री की खबर को किस आधार पर सबसे अच्छे तरीके से समझा जा सकता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, और ऑप्शन नंबर बी में दिया है पदानुक्रमिक आवश्यकताओं का सिद्धांत। तो दोस्तों इसको हम इस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं, शारीरिक आवश्यकताओं के आधार पर इस खबर को सबसे अच्छे तरीके से समझा जा सकता है। 1943 में मैस्लो ने पदानुक्रमित आवश्यकताओं का सिद्धांत प्रस्तावित किया था, जो भोजन की आवश्यकता के अंतर्गत आती है। तो इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी हमें याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शैशव काल में बच्चा निर्देशित होता है, किस प्रकार से निर्देशित होता है? तो दोस्तों इसमें दिया है 13 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, और ऑप्शन नंबर बी में दिया है परवृत्ति से, परवृत्ति से। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यक्ति को उसी आयु में बीमारी होती है जिस आयु में उसके पिता को वह बीमारी हुई थी, यह उदाहरण है। तो 14 का राइट आंसर ऑप्शन ए, जैविक आनुवांशिकता का। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाली स्थान दिया है कि अतिरिक्त निम्नलिखित तकनीकें हैं जो परीक्षा के कारण होने वाली चिंता को दूर करने का प्रयास करती है। तो 15 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, और बी में है दोस्तों परिणाम के संबंध में बहुत अधिक सोचना। तो परिणाम के संबंध में बहुत अधिक सोचना के अतिरिक्त निम्नलिखित तकनीकें हैं जो परीक्षा के कारण वाली होने वाली चिंता को दूर करने का प्रयास करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वाइगोत्स्की का सिद्धांत संज्ञानात्मक विकास में विकास में क्या भूमिका पर बल देता है, क्या भूमिका पर महत्व देता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, और ए में दिया है भाषा। तो वाइगोत्स्की का सिद्धांत संज्ञानात्मक विकास में भाषा की भूमिका पर महत्व देता है। काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छात्रों में पढ़ाई के दौरान जो कमियां रह जाती है उनके निदान के बाद क्या होना चाहिए? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, और ऑप्शन नंबर ए में दिया है उपयुक्त उपचारात्मक कार्य, उपयुक्त उपचारात्मक कार्य होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चे अन्य लोगों के साथ बातचीत और संवाद की सहायता से दुनिया के बारे में जानते हैं कि कथन द्वारा कौन सा सिद्धांत दर्शाया गया है। तो इस कथन द्वारा कौन सा सिद्धांत दर्शाया गया है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, और ए में दिया है वाइगोत्स्की का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षक समूह परिचर्चा, समूह परियोजनाएँ, भूमिका निर्वाह आदि जैसे कई समूह गतिविधियों में अपने शिक्षार्थियों को व्यस्त रखता है, यह सीखने के किस आयाम को प्रदर्शित करता है? तो 19 का राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, और ऑप्शन नंबर सी में दिया है सामाजिक गतिविधि के रूप में उपागम। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सी पियाजे द्वारा किए गए ज्ञानेंद्रिय चरण की अवधि है? बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और आगे भी इसी तरह के क्वेश्चन आते रहेंगे, तो बड़े ध्यान से वीडियो को देखिए और शुरू से लास्ट तक देखिए। तो 20 का जो राइट आंसर है वो option number A, option number A में दिया है जीरो टू टू वर्ष। तो दोस्तों आप भी खुद इस टेस्ट को स्वयं से अटेम्प्ट कीजिए और अपनी तैयारी का पता कीजिए कि किस लेवल तक आपकी तैयारी पहुंच गई है। और दोस्तों यदि आप 30 में से अबाउट 25 इसमें स्कोर करते हैं तो आपकी बहुत अच्छी तैयारी मानी जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो को देखते रहिए और सभी क्वेश्चनों को अटेम्प्ट करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 21, एक छात्रा अध्याय के मुख्य बिंदुओं को रेखांकित करती है, उसका दृश्य निरूपण करती है तथा अध्याय के अंत में अपने मन में उत्पन्न होने वाले प्रश्नों को प्रस्तुत करती है। वह, वह क्या कर रही है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो है option number A. Option number A है विचारों के संगठन द्वारा अपने चिंतन को निर्देशित करने का प्रयास कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाली स्थान दिया है व्यक्ति के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्या चीज़ व्यक्ति के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, और सी में दिया है दोस्तों आनुवंशिकता और पर्यावरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अध्यापिका यह सुनिश्चित करना चाहती है कि उसके छात्र आंतरिक रूप से अभिप्रेरित है, वह क्या करेगी? उस चीज़ को दिखाने के लिए वह क्या करेगी, क्या कार्य करेगी? तो उसका जो राइट आंसर है वह दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, और बी में दिया है अंतिम परिणाम पर ध्यान करने की बजाय वह व्यक्तिगत रूप से बच्चों की अधिगम की प्रक्रिया पर ध्यान केंद्रित करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाली स्थान दिया है को छोड़कर निम्नलिखित शिक्षार्थी को अनुदेशन पर नियंत्रण करने देते हैं। तो इसका क्या आंसर होगा दोस्तों? 24, 24 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी में, और में दिया है सी में दिया है दोस्तों शिक्षार्थी से जानकारी याद करने के लिए कहना। तो जो शिक्षार्थी से जानकारी याद करने के लिए कहने को छोड़कर निम्नलिखित शिक्षार्थियों को अनुदेशन पर नियंत्रण करने देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, छात्रों के, छात्रों से हकलाने की समस्या से किस पद्धति के प्रयोग, प्रयोग से, प्रयोग से निपटा जा सकता है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है ट्वेंटी फिफ्थ का वो है ऑप्शन नंबर बी, और ऑप्शन नंबर बी में दिया है पर, पर पद्धति भाषण। क्या है दोस्तों? प पद्धति भाषण। तो इसको हम इस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि जैसा कि लंबे समय तक भाषण विधि हकलाने की समस्या को दूर करने का महत्वपूर्ण तरीका है। इस विधि में हकलाने वाले व्यक्ति को शब्दों को अक्षरों में तोड़कर कहना सिखाया जाता है। तो ये जैसा कि मैंने आपको बताया है दोस्तों, पर पद्धति, पर पद्धति जो भाषण होता है, तो इसकी जो एक्सप्लेनेशन मैंने दी है वो करेक्ट वे में यदि किसी लंबे समय तक कोई एक हकलाने वाला व्यक्ति है, उन शब्दों को अक्षरों में तोड़कर कहना सिखाया जाता है और वह उसकी प्रैक्टिस करता है, तो उसकी हकलाने की जो क्रिया है वो दूर हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 26, एक बच्चा शिक्षक द्वारा डांटे जाने से बचने के लिए आदेश का पालन करता है। कोलबर्ग के नैतिक विकास के मॉडल का कौन सा चरण इसे दर्शाता है? तो दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और 26 का इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, और ए में दिया है दंड और आज्ञाकारिता उन्मुखीकरण। तो दोस्तों जैसा कि दंड और आज्ञाकारिता उन्मुखीकरण जो चरण है में बच्चा मानता है कि नियमों की अवज्ञा दंड का मार्ग प्रशस्त करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अधिगम अक्षम बच्चों के संदर्भ में तत्कालिक संबंध उपलब्ध कराना, सहयोग पर जोर देना और गैर शिक्षण तकनीकों का लाभ उठाना जैसे त्वरित संदेश, बुद्धिमत्तापूर्ण खोज और सामग्री प्रबंधन जुड़े हैं। किससे जुड़े हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, और ए में दिया है संग्रहित अधिगम डिजाइन से। संग, संग्रहित जो संग्रहित जो अधिगम डिजाइन है उनसे जुड़े हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रेवनी का प्रगतिशील सांचा आरपीएम परीक्षण का उदाहरण है। तो रेवने का प्रगतिशील सांचा जिसको आरपीएम बोलते हैं परीक्षण का उदाहरण है। तो 28 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, और बी में दिया है संस्कृति मुक्त बुद्धि लब्धांक। नेक्स्ट क्वेश्चन, नृत्य किस प्रकार की बहुबुद्धिमत्ता से संबंधित है? तो 29 का right answer option number D है, और डी में दिया है प्रायोगिक काइनेस्थेटिक से जुड़ा हुआ है। Next question and the last question of the video, रचनात्मकता आमतौर पर जुड़ी होती है। रचनात्मकता किससे जुड़ी होती है? तो 30 का राइट आंसर है option number A. Option number A में दिया है अभिसारी सोच से। तो दोस्तों रचनात्मक बच्चों को प्रतिभाशील बच्चा माना जाता है। ऐसे बच्चों का लक्षण अभिसारी चिंतन होता है, अभिसारी सोच होती है। तो दोस्तों, इस तरह से हमने 30 क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं इस वीडियो में और आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और यदि ये आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए। दोस्तों, इस वीडियो में हमने सभी सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं और ये किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। अपनी बेहतर तैयारी के लिए इस वीडियो को एक से दो बार देख सकते हैं। और दोस्तों, यदि आप अभी तक मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब के बटन को दबाइए और साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।